तब लंकिनी ने जित पकड़ी कि कुछ भी करें जब तक आप मुझे सत्संग नहीं करेंगे परिसाथ, मुझे ज्ञान नहीं देंगे परिसाथ, बाताल आप नहीं करेंगे, तब तक मैं आपको नहीं जाने दोगी, पैर पकड़े, शर्नागत हो गई महियां, अभी अर्मान अभी को लगा कि ये सत्संग, सत्संग इतना कर रही है, उसको सत्संग की महिमा पता है क्या, कई बार महिमा पता नहीं होती है, और लोग चल जाते है, तो ये सत्संग की बात कर रही है, मगर सत्संग का क्या प्रभाव है, ये राक्षतानी की महिला जानती है क्या, तको सत् अपसंग से क्या क्राप्त होता अनमादी ने पुछा, तब लंगिरी बोलती है, अदबुत बोली है, तात स्वर्ग अपवर्ग सुख, धरिय तुला एक अं, तुलन ताही सकल मिली, जो सुखल अब सतसंग ऐनमाजी महराज, आप संथ है और संथ के स्वर्ग से क्या मिलता है आपको क्या पता है? क्रोओं एक त्राजू लिया जाए धरिया तुला एक अंग, एक अंग में त्राजू को उठाया जाए,ién के अंगिर, दोनों पलने में एक पड़ने में स्वर्ग का और अपवर्ग का सुख रखा देगे ताथ स्वर्ग अपवर्ग सुख रखा स्वर्ग यानि कि एंटायर मट्रियर दॉलर पाउंड हीरा माने जबेरा गवर्वारी गाड़ी दस्तावे जो भी अब साथ में लेके नहीं जाने वाले हैं वो उसको बुलते हैं स्वर्ग और अपवर्ग यानि वहाँ जाने के बाद जो सुख की प्राप्ति होती है अनुव होता है जदगतवा ननिवर्दते तद्धामं परमंग वहीं पुट पे जाकर कैलास पे जाकर जिस सुख की अनुवोती होती है उसको कहते हैं अपवर्ग का सुख तो एक पलडे में स्वर्ग का सुख और उसके साथ अपवर्ग का सुख रखा जाए दूसरे पलडे में सिर्फ सथसंग को रखा जाए फिर बाद में दर्यत लाइक अंग उठाओ तूलनता ही सकल मिली जो सुखल वर सतसंग लंकिली के दिक अनमाजी महराज सतसंग के पल्डे को ये स्वर्ग और अप्पर के सुख भी उठाने काते है अनमाजी महराज लंकिली के साथ सतसंग करते है और जिसके जिवन में सतसंग है मती किरती गती भूती बलाई सो जानब सतसंग प्रभावत सतसंग से क्या होता है विष्ट अटाइम लोग बेटे रहते हैं समय बिगाड़ते हैं कई लोग बहुतिक लोग तर्ग देते हैं और सभी के तर्ग का स्वागत करता हुए मैं कोई गलब है ऐसा बोलता है नहीं सब लोग सही है क्योंकि रुची नाम भाई चित्राप ग्रुजुकुटिल नानाम पद्रिसाम नाम एगो गम्यास्त्वमसिपाईसाम अरनम इवा रुची के बिंदा के कारण सबको अलग अलग मैं रुची हो दिये तो किसी को क्रिटिसाइब ने करना चाइए मगर भगवाद को पाने का पहला रास्ता है सुनने का और सुनने के लिए स्रवण जरूरी है जब कथा होती है वारता होती है शबसु होता है पर आप ऐसा मत ते कि मंदिर के ओर से मेल आ गया इसलिए आप आगे कि राम की कृपा है कि हमको ये सत्संग मिला है तो राम की कृपा से प्रभु की कृपा से बिनु सत्संग विवेकन होई राम कृपा विनु सुलतन सुल्ण ये हमारे जीवन में दुख का कार्ण वो विवेक है क्या करना चाहिए और क्या ने करना चाहिए कल में बता है इतनी वो शिगड़े वाली बात है कि वो विवेक का उत्तमधार है तो उस विवेक के प्राप्ति सत्संग से होती है मगर सत्संग भगवान की क्रिपा से होता है यहां लंकिने के उपर अनमान जी महराज की क्रिपा हो गई उसको सत्संग बिला अब तिसरी बाद अनमान जी महराज अग्रसर होते है सुर्सा ने आशिरवाद दिया वैसे ही लंकिनी ने आशिरवाद दिया कि जाओ अनमान जी महराज आप लंका में जाओ मैं आप जाओ आपको जो भी करना है प्रमसी नगर कीजे सब का जाओ आपको कोई रिष्टिक्शन नहीं जो भी करना है और अनमान जीदे कुछ कर देगा बागी भी भी रखाओ प्रमसी नगर कीजे सब का जाओ मगर कंडिशन एप्लाइब रदे राखी कौशल पूरे राचा आपके रदे में राम रहने चाहिए रदे से राम भटा दुर्वटना घट जाएगे आप रदे में राम के रखकर लंका में जाएए और जो भी करना है आप कीजिए अनमाजी माराच मैं आपको आशिरवाद देती मुझा आपको शुकामना देती मुझा एदी आपके रदे में राम होगा तो गरल सुधारिप करही मिताई गोपद सिंदु अनल शितलाई बहुत ही बढ़िया आप लंका में जाएगे तो लंका केसी है राक्षसों का देश है तो वहाँ आपको जहर मिलेगा गरल अर्था विश मगर हे हनमार जी विश सुधा बन जाएगा गरल अर्था अम्रित नेक्टर पोईजन विकमा नेक्टर यदि आपके रदे में राम रहेंगे तो है हनमार जी महराज आप प्रेम से जाएगे रदे में कोसलपूर के राजा यादिगी राम रहेंगे तो आपके सामने कितना भी विश आएगे आपकी जाएगे आपको कुछ नहीं होगा वो विश आपके लिए अम्रुत बन जाएगा गरल सुधा रिपू करही मिताई अनमार जी के कोई सखे संबंदी फ्रेंड्स पेस्ट बूक वाले ट्वीटर वाले कोई नहीं थे मगर भी उनका सब का ओग या रावन का भाई उनका मित्र बन जाएगे के गरल सुधा रिपू यानी शत्रू आपसे शत्रूता नहीं करेगे आपके साथ आपके मित्र बन जाएगे वो कम बनेगे यदि आपके रदय में प्रभू राम का स्मर्ण शुरू होगा तो गरल सुधा रिपू करभी मित्राई और अदभूत उदान दिया के गोपद सिर्जू अनन सित्र लाएगे गोपद है साथ काउस पैर सिम्बल गाई के पैर के खरी के मास्का खड़ा गोपद एक कटोरी जेसे बड़ी कटोरी होती है ना गिली जमिन से गाई चलती है तो जिस प्रकर का खड़ा हो जाता है उसको कहते हैं गोपद तो ये गोपद कैसा बनेगा गोपद आपके जियूम में कैसे आएगा तो गोपद सिंदू सिंदू अर्था और सा धरिया बड़ा समुद्र आपके लिए हरमा जिमारा चोटा सा गाई की खड़ी के मापका खड़ा आप पाथ साथ खड़े कोई एक साथ में कूल सकते हूं जा पर गृपा मारा राम जी की होई ता पर गृपा करे भू सब को हम कितना समुद्र भजार कर रहे हमसे हूं मिरा रॉकह करमें हूं परम्ट नि विघ्व कर दिए कि आपना मिर्धाी क्यों इस Hakना तो पर गोगए्व अगनी आपको जलाएगी नहीं, आपको शितरता पुर्दान परेगी अगनी का काम है, जलाएग, लोग ने चल, मगर यदि आपके रदई ने राम है, तो अगनी आपको जलाएगी नहीं गरुड सुमेरु रेनु समताही, राम क्रिपाकरी चितवाजाही बड़ा सा परवत आपके सांगने आजेगा, सुमेरु बड़ु मगर यदि आपके रेनु धूल की एक रजकर के बराबर हो जाएगा, गरुड समेरु रेनु समताही, राम क्रिपाकरी चितवाजाएगा राम का समरण करके अनवान जी महाराज पैठा नगर सुमेरी अतिलब रूप तरेम हनमाना पैठा नगर सुमेरी भगवान। तिस्री बार पैठे जब कभी आगे निकलने का हुआ प्रस्तान होता है, हरी का समरण। लंकीनि को आशिरवाद देखें लंका में आ रहे हुआ। यहां शक्त बहुत अच्छे लिखे है कि मंदीर मंदीर प्रतिकरी सोधा, देखे जहां तहां अगनीत जोधा। यह मंदर कुम साथा, लंका में कुम सा मंदर था? माताजी का था, तराम का था, खिर्ष्म का था? शिल्का कि नहीं था. बनाना बागी था. लंका ले दूर्ध है ना वो कैसे रावन की कभ़ी में कैसे हैंगी? रावण लंका अधिपति कैसे बनाएं सभी देवताओं ने भगवान महादेब को कहा कि महादेब जी आप ऐसे कैलास में बैठे रहते हैं कुछ धंग का कोथी बनाओ हम लोग आते हैं तो हमको शरम आते हैं स्वाइस के लगवी ने तो कम से कम हमारे लियुका बनाएं सभी देवताओं ने बिनती की तो विश्वकरमा को बुलाया और विश्वकरमा को कहा कि ठाकुलजी के लिए भगवान बुले बाबा के लिए सबसे अच्छा निवास बनाईए विभवान शंकर ने कहा कोई बात नहीं मैं रहने जाओगा विश्व करमा ने अदभूत कोथी बनाई इर्दगित पानी अदभूत बंक वो कनद कोथी पिचित्रमनिक शुवन का किला बनाया दुर्ग बनाया उसके अंदर भगवान शंकर को लिवास करना था तो अहेक प्रक क्रकार के मंदीर बनाए मगर हम कोधी बनाते है घर बनाते तो प्रवेश से पहले वास्तु करना होता है वास्तु के प्गर हम नहीं प्रवेस्ट कर दे है तो इस वास्तु कॉन है? वास्तु एक प्रकार का विधान है वास्तु शांती उस वास्तु को शांक करने का उसको पहते है वास्तु शांती मगर फिजिकली परिचे दिया जाए तो वास्तु भगवान शिव का पुत्र जो भगवान शंकर के प्रस्वेत से उत्पन हुआ था विक्राल महाकाइथा सज्जनों को दंडित करने लगा तक ब्रह्मा जी ने अपने 37 देवताओं के साथ पकड़के ऐसे बांद कर एक चौरस खड़े में नौर्स इस्ट में मत्था राके उसको उल्टा गाल पिला अब वास्तु की पिच्छल देखे होगे वास्तु वास्तु एक्ष्णिर नहीं है बारी बारना दरबाजा आधि में वास्तु नहीं है वास्तु इस इनसाइड़ नमस्ते वास्तु पुरुषव वुशया बिर्दप्रभु मद गुरुवे धनधान्या दीप्संपृतिं कुरुषर प्लाव सब्रुषव का अधिश्टता है वास्तु तो वास्तु करना चाहिए और प्रयोग ऐसा है कि सो रुपया की कोड़िये तो दस रुपय का वास्तु कराईए दस मिलियन का कोड़िये तो एक मिलियन का वास्तु कराईए दसाउश का प्रयोग होना चाहिए तो महादेद ने कहा कि अच्छा पंडित दून कराओ, सबसे दुनिया का सबसे अच्छा पंडित कौन है, उसको आप पकड़ के लाए लिए, तो तब का तकालिम महराज विद्वान पंडित था, स्री रामर, जिन्होंने वेद को सस्वर किया, ऐसे हाथ हिलाते हैं पंडित ल अच्छा पंडित लिए लिए होता है, उस्वर है, वेद के अंगणा नंद्वा गणबादे घुम्हवावाहे, उस्वर है, तो वेदों को सस्वर किया, इतना ज्यानी था, परमशीव बक्त था, और पहले तो पुजान बहुत लंबे लंबे चलती लिए, तो एक मैना तक वास्तु चला, और आमने बहुत बढ़िया वास्तु के या, और वास्तु के अंद में रिवाज क्या होता है, कि हमारी या सत्कर्म पुरा हो जाए, तो पंडित को पूछ दे के आपको धक्षिना क्या चाही, मगर पुरा करने के बाद, अजका तो पहले सब नक्की कर लेते कि मैं इतना दूगा, उससे जाजा नहीं, या तो जो सो एंसो, मैं पहले ऐसा नहीं कहा है, तो पहले क्या करते थे, आपको जो जरूर थे, उसकी विवस्ता पंडितों के लिए उत्रम पे थे, तो प्रभुश अंतर दे बुला कि महत्मा बहुत अद्बुत पुजा आपने कि बहुत आनदाया, कल अंतिन दीन है, आपको दक्षिणा में जो कि चाहिए, आप सोच के रखे,